19 जून को जो हमारे प्रधान मंत्री जी ने ओल पार्टी मीटिंग में एक वाक्य कहा था, वो मैं सबसे पहले पढ़ करके सुनाना चाहता हूँ. प्रधान मंत्री जी ने कहा ना तो हमारी सीमा में कोई घुसा है, ना ही कोई घुसा हुआ है, ना ही हमारी कोई पोस्ट दूसरे के कबजे में है, यानि उन्होंने तीन चीजें कहीं कि ना तो कभी भी हमारी सीमा में कोई घुसा है, दूसरा कि ना कि कोई घुस करके कबजा कर के बैठा हुआ है गुसा हुआ है और तीसरा कि हमारी पोस्ट किसी दूसरे के कबजे में भी नहीं है ये तीन चीजे प्रधान मंत्री ने 19 जून को कहा और जब प्रधान मंत्री इतनी बड़ी स्टेट्मेंट देते हैं तो जाहिब बात है कि उसके ऊपर प्रशन आगे नहीं किया जाता लेकिन उस से पहले और उसके बाद करने वाला है वो मैं आप लोगों को पढ़ करके सुनाना चाहता हूं लेकिन मैं साथ साथ में दुख से ये दुखी मन से ये भी कहना चाहता हूं कि जो डिफेंस मिनिस्ट्री ने सुबह ये डाला था उसको दुपहर तक के हटा लिया गया तो ये जो डाउनलोड किया कुछ स पाथियों ने और अब जो है डिफेंस मिनिस्ट्री ने उसको हटा लिया तो ये भी बड़े आश्चरे की बात है कि सुबह डाल करके उसके बाद में उसको हटा दिया गया पधान मंत्री को क्या अब ये बचाने की कोशिश कर रहें लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टन डु Chinese aggression on LAC, ये point number two है इसका सब पहरा one है, Chinese aggression has been increasing along the LAC and more particularly in Galwan Valley since 5th May 2020. The Chinese side transgressed in the areas of Kugrang Nala, Gogra and North Bank of Panggong Se Lake on 17th, 18th May 2020. मैं फिर से पढ़ दू, Chinese side transgressed और transgressed का मैंने Hindi और English दोनों, English में Oxford Dictionary कहते है, transgressed का मतलब to violate a law. Hindi के अंदर transgressed ये कहता है, लांगन, उलहंगन करना, अवहेलना करना, तो ये अवहेलना करा गया, उलहंगन करा गया, ये खुद Defense Ministry के, ये circular जो चार तारीक को किया, जो major activities उनके जून महीने का था, खुद उन्होंने कहा और उन्होंने डेट दी है, 17-18 मई 2020 का.